दोस्तों, आज हम आपको मर्सिडीज बेंज कार की सक्सेसफुल स्टोरी के बारे में बात करने वाले। मर्सिडीज बेंज की कार पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। इनकी कार को बड़े बड़े लोग रखना पसंद करते हैं। यह कार पहले दो लोगों ने मिलकर बनाया था। पहली कंपनी कार वेज, जिनके पास पहली मोटर कार बनाने का आइडिया था, और दूसरी कंपनी गोटेलाइवर डेनमार्क की है। इस कहानी की शुरुआत होती है अठारह सौ छियासी में, जब कार बेज ने बेंज पोटेंट मोटर वैगन पहली मोटर गाड़ी पेटेंट लिया था। इस मोटर गाड़ी का उस समय एक सौ सात डॉलर की कीमत हुआ करती थी। इसी साल गोटेलाइवर डेनमार्क के साथ विल्हेम मेबैक के साथ मिलकर एक मोटर गाड़ी बनाने में सफलता प्राप्त की थी। उनकी कार को बहुत लोकप्रिय। सन अठारह सौ संतानवे में एक जाने माने बिजनेसमैन इमिल जैक रिंकेट पहली गोटेलाइवर डेनमार्क को खरीदा और उन्होंने गोटेलाइवर डेनमार्क को और कार बनाने के लिए कहा और यह भी कहा कि उन कार का नाम मर्सिडीज होना चाहिए। मर्सिडीज उनकी बेटी का नाम था। मर्सिडीज कार बहुत ही कम समय में लोगों के बीच मशहूर होने लगी और आगे चलकर वर्ल्ड वार शुरू होने के कारण ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का बुरा दौर शुरू हो गया था। सरकार ने इन पर भारी भरकम टैक्स लगा दिया। उस वक्त पेट्रोल की कमी भी हो रही थी। उस समय गाड़ियों का प्रोडक्शन बंद हो गया था। सन 1919 में कार बेज ने गोटेलाइवर डेनमार्क के साथ काम करने को कहा, परंतु गोटेलाइवर डेनमार्क ने उन्हें काम करने से मना कर दिया। कुछ साल बाद 1924 में दोनों को एहसास हुआ कि वे एक साथ ज़्यादा आगे बढ़ सकते हैं और फिर उन्होंने एक साथ काम करने के लिए तैयार हो गए। फिर 1926 में उन्होंने एक साल में 8000 कार बेच दिया। इसी साल में मर्सिडीज ने डीजल से चलने वाला ट्रक भी बनाया। 1930 में 1943 तक मर्सिडीज बेंज 770 मॉडल की खूब चला और एडोल्फ हिटलर भी यही कार चलाते थे। इस गाड़ी को अटावा वार म्यूजियम में रखा गया। 1944 में छियालीस हजार मजदूरों को मर्सिडीज की फैक्ट्री में जबरदस्ती ले जाया गया और काम कराया गया। कंपनी के बाद में मजदूरों को 12 मिलियन डॉलर भी दिए गए। आगे चलकर मर्सिडीज ने बहुत सी गाड़ियां बनाई और उन्होंने बहुत लोकप्रिय भी मिली। यह थी मर्सिडीज बेंज की सक्सेसफुल स्टोरी। जो आपको वीडियो पसंद आया हो तो ही आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।